केंद्र की राजनीती का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर ही जाता है ज़रा सोचे ये राजनीती की तृष्टी से ये कितना एहम राज्य है साथ ही यहां के राजनीता भी कितने एहम है उत्तर प्रदेश के नेताओं का जब भी जिक्र होता है तो अकसर आखों के सामने घूमने लगता है वो चहरा जिन है सियासत के बाहुबली के नाम से जाना जाता है जी हाँ हम बात कर रहे हैं बाहुबली राजा भहिया की हत्या हत्या की साजिश, किड्नैपिंग, लूट और घूटाले जैसे कई मामलों में उनका नाम जुड़ा रहा है जेल से जिनका पुराना नाता रहा है प्रताबगड में सालों तक सुनाई देती जिनके नाम की गूश थी वो है सियासत के बाहुबली राजा भहिया देश में बेशक राजे और रजवालों की रियासते खत्म हुए सालों भी चुकी है लेकिन उत्तरपदेश के पताबगड की जनता आज भी कुबर रगुराज पताब सिंग को अपना राजा मान कर पूझती है इस इलाके में सिर्फ राजा भहिया और उनके परवार की हुकूमत चलती है अपनी दवंगई से उत्तरपदेश की राजनीती में एक खास जगह बनाने वाले राजा भहिया का विवादों से भी चोली दामन का साथ रहा है कभी जेल के अंदर से तो कभी जेल के बाहर रहकर सियासत के बाहुवली ने राजनीती में अपना जबर्चस्त सिक्का जवाया है राजा भहिया का जन्म 31 अक्टूबर 1967 को कॉलकता में हुआ था राजा भाईया के पिता प्रताबगड की भदरी रियासत के उत्तराधिकारी थे यानि रगराज प्रताब सिंग चांदी की चम्मच लेकर पैदा हुए थे और दबंगई उनके खून में रही थी राजा भाईया की तरह उनके प्रताबगड में काफी उचा रहा वो हमेशा चर्चे में रहे खास कर इंदिरा गांधी के शासन में उद्य प्रताप ने काफी सुर्कियां बटोरी थी दरसल उद्य प्रताप की रियासत यानि प्रतापगड कॉंग्रेस की पारंपरिगड राय बरेली से बहत करीब है और इसलिए इंदिरा गांधी इस इलाके में खासी दिल्चस्पी दिखाती थी 1974 में राजा भहिया के पिता उद्य प्रताप ने अपनी रियासत को एक अलग गराज गोशित कर दिया था ये बात दिल्ली तक महुची तद कालीन प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी ने तुरंत सेना की टुकडी प्रताप गड़ भेज दी कहते हैं कि तब से लेकर आस तक राजा भहिया के परिवायर की कॉंग्रेस से दूरी रही है कॉंग्रेस के अलगाव की एक अन्य वजह ये भी है कि उधै प्रताप सिंग आरेसे से जुड़े हुए थे हाला के राजा भहिया की दादा बजरंग बहादुर सिंग जो पंत विश्वित द्याले के संस्थापक और कुलपती थे हिमाचल प्रदेश के दूसरे राजबाल भी रहे उनका कॉंग्रेस से काफी अच्छा ताल मेल रहा राजा भहिया बेशक साही परिवार से रहे हो उनके परिवार की राजनेताओं से हमेशन नस्दीकियां भी रही है लेकिन उनके पिता कभी कोई राजनीतिक पार्टी में शामिल नहीं हुए राजा भहिया ने ही 1993 में परिवार से पहली बार राजनीती में कदम रखा कहते हैं कि राजा भाईया की जन्म से पहले उनके पिता के गुरू देवराः बावा ने बेटे की पैदा होने की भविश्यमानी कर दी थी ध्यान रहे कि इंद्रागांदी अटल बिहारी बाचपे जैसे कई बड़े और दिगजने था देवराः बावा के सामने सिर जुखाते थे राजा उद्य प्रताप सिंग एक बार अपनी पतनी के साथ देवराः बावा के आश्रम में देवारिया गई थे तब ही उन्होंने उद्य प्रताप सिंग को बताया कि जल थी उनके घर में एक बेटा जनमलेगा राजा भावा आप बावा ने ही रखा था और बावा ने ही सबसे पहले उन्हें राजा बुलाना शुरू किया था अपने पिता की तरह राजा भाईया भी बावा देव रहा के अन्युयाई रहे बेशक बावा ने अपना शरीर त्याग दिया लेकिन आज भी राजा भाईया अपने किसी बड़े काम से पहले देवारिया में उनके आश्रम में जरूर जाते हैं राजा भीया की पढ़ाई लिखाई इलाबाद में हुई सबसे पहले नारायन या आश्रम के महाप्रभू स्कूल में उन्होंने दाखिला लिया बाद में इलाबाद के ही स्काउट अंड गायड स्कूल में उन्होंने आगे की पढ़ाई की लकनव यूरिवर्स्टी से राजा भाया ने ग्रेजुएशन किया राजा भाया को घुड़ सवारी का काफी शौक है इसलिए वो अक्सर खाली वक्त में घुड़ सवारी करते हुए भी नजर आते हैं इसके अलावा निशाने बाजी में भी वो बेहदरुची रखते हैं श्यासत के इस बाहुवली का एक और शौक काफी चेर्चा पर रहता है और वो है एरक्राफ्ट उड़ाना कहते हैं कि एक बार तो वो प्लैन उड़ाते हुए बाल-बाल बच पाए थी बावजूतिस के उनका ये शौक अभी भी कायम है राजा भहिया के शादी बस्ती रियासत की राजकुमारी भानवी देवी सी हुई थी दोनों के चार बच्चे हैं दो बेटे शिवरासिंग और ब्रजरासिंग जबके दो बेटियां हैं रागवी और ब्रजेश्वरी राजा भहिया के राजनीतिक जीवन की बात करें तो इसके शुरुवात होती है 1993 से इसी साल पहली बार राजा भहिया ने पताबगड की कुंडा सीट से निर्दले चुनाव लड़ने का फैसला किया उस वक्त कुंडा की सीट पर राजा की नियाईज हसन का तबदवा था नियाईज कुंडा में छे बार से सीट जीत रहे थे लेकिन 26 साल के राजा भहिया ने अकेले न सिर्फ नियाज कुछ चुनावती दी बलके जीत भी तरश की राजा भहिया बीजेपी और समाजवादी पार्टी की सरकार में मंत्री भी रहे पहली वार कल्यान सिंग सरकार में उन्हें कैबिनेट मंत्री का दर्जा मिला उसके बाद एक बार फिर बीजेपी की सरकार में 1999 में वो खेल कूद और युवा कल्यान मंत्री बने इस दोरान वो राजनास सिंग के बेहत करीब आए और आज भी उन्हें राजनास सिंग का खास माना जाता है 2004 में जब समाजवादी पार्टी के सरकार बने तो रगराज प्रताप यानि राजा भाईया समाजवादी पार्टी से मिल गए और उन्हें खाद और रसत मंत्री बनाया गया ये दोर था जब राजा भाईया का कद बढ़ता ही जा रहा था उत्तरफदेश में उनकी दवंगई के जल्बे थे एक तरफ वो अपनी सियासी ताकत को बढ़ा रहे थे तो दूसरी तरफ अपराद से भी उनका नाता खत्म नहीं हो रहा था रगराज प्रताप सिंग यानी राजनीती के राजा भाईया के लिए सबसे मुश्किल का वक्त रहा जब मायावती की सरकार आई साल दो हजार दो में बीजेपी और वहजन समाज पार्टी ने मिलकर सरकार बनाई इस वरान राजा भाईया पर जहांसी के पूरविधायक पूरन सिंग मुंदेला ने अफरण का आरोप लगा दिया राजा भाईया पर पोटा के तहत कारिवाही शुरू कर दी गई उन्हें धाई साल तक जेल में रहना पड़ा हलाके बाद में उनके उपर से पोटा कानून हटा दिया गया था ज़रान उनकी बेंती कोठी में च्छा बिमारी की गई बाद में इस तरह की अफवाईं भी निकल कर सामने आई कि उनके आंगन में बने एक तालाव में नरकंकाल और हत्यार में ले हैं इस रहस में तालाव को लेकर भी कई किस्से कहानिया जुड़ी हुई हैं इस तरह की अफवाह सामने आती है कि तालाव में कई मगरमच रखे गई हैं और राजा भाया अपने दुश्मनों को मौत देने के लिए इसी तालाव में डाल देते हैं कहते हैं कि एक बार पूर प्रदान मंत्री चंदर शेखर से मिलने जब राजा भहिया पहुंचे थी उसी दोरा लालू प्रसाद यादव विवह मौजूद थी रागुराज प्रताप सिंग को लालू प्रसाद यादव से मिलवाया गया और फिर राजा भहिया वहां से बाहर तब लालू यादव ने चंदर शेखर से पूछा कि क्या ये वही राजा भहिया हैं जो अपने आंगन में तालाव में मगरमच पालते हैं फिर क्या था चंदर शेखर भी राजा भहिया को बापस अंदर बुला लेते हैं और लालू प्रसाद यादव ने अपने ही से राजा भीया गिर ही जाते हैं